सब्सक्राइब कीजिए अन्य पोर्णा रसो इस चानल को और बैल बटन को दबाईए हमारे न्यूँ वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तो यूटूब चैनल पे मैं आपका स्वागत करती हूँ मेरा नाम है एकता आज हम बनाने जा रहे हैं काली गाजर से कांजी जो खाने बहुत टेस्टी होती है अगर आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगेल तो मेरे वीडियो को लाइक कीजी जीर कीजी और मेरी चैनल को सस्क्राइब जरूर कीजी और कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी। कंजी बनाने के लिए मैंने एक किलो गाजर लिया है जिसको मैंने दूखे साफ करके इस तरह से लंबे टुकड़ों में काट लिया है टुकड़े आप अपनी पसंद से कर सकते हैं छोटे बड़े गोल जैसे आप चाहें देड़ लिटर पानी लेंगे हम सिंपल नमक लिया है एक चमच राई लिये मैंने चार चमच और काला नमक लिया है आधा चमच सबसे पहले एक जार लेंगे उसके अंदर कटी हुई गाजर डाल देंगे गाजर को आप काटने से पहले ही धोले अब हम इसके इंतर पानी डाल देंगे मैंने पूरे डाही मग्ये पानी डाला है अब हम इसमें काला नमक डाल देंगे सिंपल नमक भी डाल देंगे और राई भी डाल देंगे अगर आप जाधा खटा खाते हैं तो इसमें आप पान से छह चमच राई के डाल सकते हैं राई को आपने पीस के डालना है मिक्सी के अंदर और अच्छे से मिला देना है राई और नमक को देखे फ्रेंड्स मैंने कांजी त्यार कर ली है अब हम इसे धूप में तीन से चार दिन तक रखेंगे जिससे इसका पानी जो है एकदम खटा हो जाएगा और इसका कलर भी चींज हो जाएगा कि देखे फ्रेंड्स चार दिन हो चुके हैं हमारी कांजी जो है वो त्यार हो गई है अब हम इसे सर्व करेंगे गिलास के अंदर पीसिस डालेंगे ए खाने में बहुत टेस्टी होती है इसका पानी जो है वो खट्टा होता है बहुत ही टेस्टी लगती है यह कि देखे प्रेंट्स हमारी कांजी तेयार है पीने के लिए और खाने के लिए यह बहुत ही टेस्टी वनी है आप एक बार घर में जुरू ट्राइए किजी अगर आपको पसंद आए अपने दोस्तों साथ शेर कीजिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ मेरा वीडियो देखने के लिए अपना कीजिए करेंगे